Hello everyone, welcome to the Allusion. The Allusion के इस वीडियो में हम लोग आज पढ़ेंगे artificial सूरज के बारे में, जानेंगे क्या china ने सच में सूरज बना दिया है, क्या सूरज आसमान से अब धरती पर उतर गई है, इन सभी बातों को जानेंगे। आखिर इसे artificial सूरज क्यों कहा जा रहा है। लेकिन यहाँ पर जैसे कि लिखा हुआ है उसको जान लें कि 100 सेकंड के लिए इस artificial सूरज ने 12 करोड़ डिग्री सेल्सियस का तापमान जनरेट किया है, बस इसीलिए इसको artificial सूरज कहा गया। अब artificial का मतलब यह है कि मानव के द्वारा बनाया गया जो कि किसी के सिमिलर हो तो वो होता है artificial. जैसे कि आपने सुना होगा artificial इंटेलिजेंस, तो वहां पर क्या होता है कि मानव के जैसा सोचने वाला कोई एक ऐसा मशीन या रोबोट को बनाया जाए जो कि बिहेव करे मानव के जैसा, तो वो artificial होता है। या कोई ऐसा टेक्नोलॉजी जिससे कि हम बात कर सकें, रेदर देन वो मानव नहीं है, वो कोई और चीज़ है, वो मनुष्य के द्वारा बनाया गया कोई ऐसा चीज़ है जिसमें जीव नहीं है, फिर भी मनुष्य उससे बात कर सकता है, तो ऐसी चीज़ को कुछ भी कहा जा सकता है। Artificial intelligence, artificial human, artificial कुछ भी कहा जा सकता है। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे इस संदर्भ में कि ये artificial सूरज है जिसे मानव ने बनाया है। ये तो सूरज है नहीं, पहली बात कि ये सूरज तो एकदम नहीं है, बस इसको इसीलिए सूरज कहा जा रहा है क्योंकि इसने बहुत ज़्यादा heat जनरेट किया है। इतना ज़्यादा heat जनरेट किया है कि सूरज से 10 गुना ज़्यादा है। आप समझ सकते हैं हमारा सूरज का तापमान जितना है, उसके सरफेस का, उसके कोर का, पूरा सूरज का जितना तापमान है उससे 10 गुना ज़्यादा इसने heat को जनरेट किया, इसलिए इसको artificial सूरज कहा जा रहा है, जो कि 100 सेकेंड के लिए चलाया गया था या फिर 100 सेकेंड ही ये रिएक्टर काम किया है। तो आप यहाँ अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे एक फोटो, यही है वो रिएक्टर जिसके अंदर इस काम को अंजाम दिया गया। तो ये आप याद रखेंगे, धरती पर आज तक तो ऐसा कोई देश नहीं है जिसने कृत्रिम रूप से इतना तापमान को जनरेट किया हो। ये पहली बार china के द्वारा किया गया है, इसलिए इसको एक अचीवमेंट माना जा रहा है। और चूंकि ये बहुत ज़्यादा तापमान जनरेट किया इसलिए इसको artificial सूरज कहा जा रहा है। साथ ही साथ china का यहाँ पर कहना यह है कि इस टेक्नोलॉजी से वो दूसरे देशों की निर्भरता को कम कर पाएंगे। साथ ही साथ ये भी कहा गया कि प्रदूषण का भी स्तर यहाँ पर काफ़ी कम हो जाएगा यदि ये सफल रहता है तो। अब देखते हैं कि 12 करोड़ डिग्री सेल्सियस पर इसने तापमान जनरेट किया और रिकॉर्ड को तोड़ दिया।
आखिर रिकॉर्ड को तोड़ा तो भाई किसका रिकॉर्ड तोड़ा गया? तो देखिए, इस रिएक्टर ने पिछले साल ही रिकॉर्ड बनाया था और उसी रिकॉर्ड को इस साल इस रिएक्टर ने तोड़ा है। इस रिएक्टर का नाम आपसे यदि पूछा जाए तो ये बताना है आपको H L two M tokamak reactor, इस रिएक्टर का नाम है। तो H L two M tokamak reactor जो है ये पहली बार 2020 में स्टार्ट किया गया था। उस समय भी ये 100 सेकेंड ही चला। देखिए ये 100 सेकेंड चला, आप देख सकते हैं ये 2 मिनट भी नहीं चला और 2 मिनट के अंदर इसने 10 करोड़ डिग्री सेल्सियस का तापमान को रीच किया पिछले साल 2020 में। और इस बार देखा जा रहा है कि 2021 में इसी रिएक्टर को फिर से स्टार्ट किया गया और यहाँ पर ये देखा गया कि ये 100 सेकेंड में 12 करोड़ डिग्री सेंटीग्रेड का तापमान को इसने जनरेट किया। तो अपना रिकॉर्ड इसके द्वारा खुद तोड़ा गया है, इसलिए ये बहुत ज़्यादा न्यूज में है। अब आपका सवाल होगा कि 100 सेकेंड ही क्यों? जैसे मैंने आपको बताया कि ये मात्र 2 मिनट भी नहीं चला, तो 100 सेकेंड ही आखिर ये क्यों चला? हम लोग इसको artificial sun कह रहे हैं, 100 सेकेंड क्यों चला? देखिए, हमारा जो sun है, जो सूरज है, उसमें प्राकृतिक रूप से न्यूक्लियर फ्यूजन हो रहा है, वो खुद ब खुद उसमें संलयन की क्रिया हो रही है, इसलिए वो आज तक सस्टेन है और आगे भी रहेंगे। जाहिर सी बात है एक दिन उसका भी अंत है, लेकिन अभी नहीं है, फिलहाल तो अभी नहीं है। वो अलग टॉपिक है, वो ज्योग्राफी में आ जाता है कि कब सूरज ब्लास्ट करेगा या क्या होगा, सूरज जब ख़त्म हो जाएगा तो धरती का क्या होगा। ये सब जो टॉपिक है ये ज्योग्राफी में आता है। कभी मैं ज्योग्राफी आपको पढ़ाऊंगा तो उस समय मैं बताऊंगा कि क्या चीज़ें हैं जो आपको जानना बहुत ज़रूरी है। लेकिन यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि आखिर 100 ही सेकेंड क्यों, ज़्यादा क्यों नहीं? क्योंकि इसको ह्यूमन के द्वारा बनाया गया है और इसमें न्यूक्लियर फ्यूजन जो है ये कराया गया है, खुद से ये नहीं हुआ है। तो जब इसको कराया गया तो ये एक तो ये बात है कि ये कराने में, ये फ्यूजन कराने में बहुत ज़्यादा समय लगता है, ऐसे ही नहीं हो जाता। बहुत सारे ऐसे रिसर्च हैं, बहुत सारे ऐसे थ्योरीज हैं जिसको प्रॉपर रूप से पढ़ के, अध्ययन करके उसके बाद इस पर काम किया जाता है, टेस्टिंग किया जाता है, उसके बाद इसको। तो यहाँ पर भाई साहब 100 सेकेंड हो गया तो ये बहुत हो गया। फिर चाइना ने बोला भी है कि अगला जो टारगेट है ये लंबा होगा, वो हम लोग आगे जानेंगे, इसलिए ये 100 सेकेंड तक चला। अब हम लोग जानेंगे कि अगला लक्ष्य क्या है। देखिए, शेंजेन के Southern University of Science and Technology के जो फिजिक्स डिपार्ट है उसके डायरेक्टर ली मियाओ ने कहा है, और ये जो कहा गया है ये चाइना का आ, सरकारी जो अखबार है ग्लोबल टाइम्स, जिसको आ, वहाँ के सरकार का माउथ पीस कहा जाता है, उसमें ये छापा गया था।
इसने बताया कि अगला जो लक्ष्य है इस प्रोजेक्ट का वो है कि एक हफ्ते के लिए रिएक्टर को इसी तापमान पर चलाना। जैसे कि आपको बताया गया कि 100 सेकेंड तक तो ये चला, लेकिन इस बार है कि इसको एक सप्ताह तक, सात दिन तक इसको चलाना है एक ही तापमान पर, तभी ये जाकर सफल हो पाएगा। नहीं तो 100 सेकंड में क्या होने वाला है, कुछ नहीं होगा। स्टार्ट करने ही चुके और ख़त्म हो गया, तो इसमें तो कुछ होगा नहीं। इसको लंबे समय तक सस्टेन करके रखना पड़ेगा, इसको सस्टेन रहना पड़ेगा अपने तापमान पर, तब ये जाकर प्रॉपर काम कर पाएगा। इस डिवाइस को कभी भी खत्म न होने वाली स्वच्छ ऊर्जा प्रदान करने के लिए सूरज और तारे के अंदर अपने आप पैदा होने वाले परमाणु संलयन प्रक्रिया को दोहराने के लिए एक डिज़ाइन तैयार किया गया है। और चूंकि आपको बताया गया कि इसको artificial सूरज क्यों कहा गया, कृत्रिम सूरज क्यों कहा गया, क्योंकि इसने बहुत ज़्यादा गर्मी को प्रोड्यूस किया, बहुत ज़्यादा heat इससे जनरेट हुआ और ये बहुत ज़्यादा शक्तिशाली भी साबित हुआ, इसलिए इसको कृत्रिम सूरज का नाम दिया गया। अब देखिए ये रिएक्टर है कहाँ पर, जैसे कि चाइना की बात की जा रही है, लेकिन चाइना के अंदर ये कहाँ है? ये जो रिएक्टर है ये है अनहुई प्रांत में। इस यहाँ पर जो रिएक्टर बनाया गया ये पिछले साल ही इसका काम खत्म हुआ था। उसके बाद इसने 10 करोड़ डिग्री का रिकॉर्ड बनाया, फिर इस साल 12 करोड़ डिग्री का रिकॉर्ड बनाया 100 सेकेंड में। अब हम लोग जानते हैं कि ये अनहुई प्रांत लोकेटेड कहाँ पर है, इसके लिए हम आपको लेके चलते हैं मैप की ओर। तो हम लोग आ गए मैप पर। यहाँ पर आप देख पाएंगे ये है हमारा प्यारा भारत और हमें जाना होगा चाइना में, अनहुई प्रांत में। तो यहाँ पर जो आप देख रहे हैं रेड मार्क, ये है अनहुई प्रांत और यहीं पर एक जगह है जिसका नाम है हेफी। यहीं पर ये रिएक्टर को बनाया गया है और ये रिएक्टर यहीं पर लोकेटेड है, तो इसको आप याद रखेंगे। और इसी के बगल में आपको मिलेगा वुहान। वुहान तो काफ़ी ज़्यादा चर्चे में है पिछले दो साल से, क्योंकि कोरोना वायरस यहीं से निकला है। और हाल ही में यूएसए ने, यूएसए के राष्ट्रपति जो जो बाइडन है, उन्होंने कहा है कि 90 दिन के अंदर यहाँ से रिपोर्ट चाहिए। उस रिपोर्ट में ये बताना है जो बाइडन को कि क्या ये वायरस लैब से निकला है या कहाँ से निकला है। जैसे ही ये खबर आती है चाइना के पास, तो चाइना धमकी देता है कि मैं अब यहाँ से सीधा परमाणु बम मारूंगा और इसको पूरा तबाह कर दूंगा। ठीक है, तो खैर वो अलग टॉपिक है, ये भी हाल ही में न्यूज़ में चल रहा था इसलिए मैं थोड़ा सा यहाँ पर डिस्कस कर दिया। लेकिन आप इसको याद रखें, ये है हैफी और हैफी जो है ये है अनहुई प्रांत में, जो कि ईस्टर्न चाइना में लोकेटेड है। तो इसको आप याद कर लेंगे। और यहीं पर आपको मिलेगा ईस्ट चाइना सी, जो कि बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहता है ताइवान को लेकर, और इसके नीचे आपको मिलेगा साउथ चाइना सी, और यहीं पर मिलेगा ईस्ट चाइना के बगल में येलो सी। येलो सी जो है ये साउथ कोरिया और चाइना के बीच में आता है, तो इसको भी याद याद रखेंगे। और साउथ कोरिया के बगल में आपको मिलेगा जापान।
अब हम लोग जानते हैं आखिर फ्यूजन रिएक्शन क्या है। देखिए, सूरज से जो हमें ऊर्जा मिलती है ये मिलती है सिर्फ और सिर्फ न्यूक्लियर फ्यूजन के वजह से, और इसी न्यूक्लियर फ्यूजन को आ, चाइना में कराया गया है, जो हाल ही में बहुत ज़्यादा न्यूज में रहा, जिसको कहा गया artificial sun. आखिर ये न्यूक्लियर फ्यूजन होता क्या है, फ्यूजन रिएक्शन होता क्या है? देखिए, इसकी वजह से ऐसा प्लाज्मा आपको जनरेट किया जाता है जिसमें हाइड्रोजन के आइसोटॉप्स, जिसमें ड्यूटेरियम और ट्राइटियम जो है ये आपस में फ्यूजन होकर हीलियम और न्यूट्रॉन को बनाते हैं। जब ये प्रोसेस होता है तो इसी में बहुत ज़्यादा heat जनरेट होता है। यही heat बहुत ज़्यादा हो जाने के कारण ये न्यूज सामने आई है। लेकिन हम लोग देखते हैं कि ये जब शुरुआत किया जाता है तो तुरंत इसमें heat नहीं आता है। इसको स्टार्ट करने के लिए बाहर से इसको गर्मी देना पड़ता है। इस रिएक्शन से गर्मी पैदा हो इसलिए इसमें बाहर से ऊर्जा देना पड़ता है। लेकिन जब एक बार ये रिएक्शन शुरू हो जाता है तो फिर तो भाई ये खुद आपने जैसे देखा कि 12 करोड़ डिग्री सेल्सियस पर ये खुद चला जाता है। तो सिर्फ इसको स्टार्ट करने के लिए एक बार ऊर्जा चाहिए, चाहे वो जैसे हो, कोयला जला के दे या गैस जला के दे, ये इसको चाहिए। इसके बाद जब ये रिएक्शन स्टार्ट हो जाता है तो फिर से आपको बाहरी ऊर्जा देने की आवश्यकता यहाँ पर नहीं होती है। ये खुद ऊर्जा को जनरेट करती है जो बहुत ज़्यादा होता है। अब आपके मन में ये सवाल चल रहा होगा कि इस रिएक्टर को बनाया कब से जा रहा था। देखिए, इसका काम शुरू हुआ था 2006 से, ये आप याद रखेंगे। और क्या अकेले चीन ही है जो इस रिएक्टर पर काम कर रहा है? देखिए, चीन अकेला नहीं है, चीन के अलावा बहुत सारे ऐसे देश हैं जो इस पर काम कर रहे हैं, शोध कर रहे हैं, जिसमें एक देश है फ्रांस। फ्रांस इंडिया का बहुत फ्रेंडली कंट्री है। हाल ही में कल के लेक्चर में मैंने बताया था फ्रांस ने क्यों माफ़ी मांगी रवांडा से। यदि आप उस वीडियो को नहीं देखें तो जाकर उस वीडियो को ज़रूर देखें, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा उस वीडियो में। तो यहाँ पर हम लोग जानते हैं कि फ्रांस के बारे में यहाँ पर क्या चल रहा है। फ्रांस में दुनिया की सबसे बड़ी परमाणु संलयन अनुसंधान परियोजना चल रहा है। यहाँ पर भी इसी थ्योरी पर काम किया जा रहा है, जिसे 2025 तक पूरा हो जाने का उम्मीद बताया जा रहा है कि ऐसा हो ना हो ये 2025 तक फाइनल हो जाए। इसे इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के पूरा होने के बाद दुनिया की सबसे दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी इंटरनेशनल साइंस प्रोजेक्ट माना जा रहा है। आप समझ सकते हैं चाइना के प्रोजेक्ट को स्पेस स्टेशन जो आईएसएस है, जो हमारे पृथ्वी के ऊपर में हमेशा चक्कर लगाते रहता है, जहां पर बहुत सारे साइंटिस्ट अभी भी हैं पृथ्वी के ऊपर में, अभी भी वो उस स्पेस स्टेशन में मौजूद हैं।
उस प्रोजेक्ट के बाद इस प्रोजेक्ट को दुनिया की सबसे बड़ी दूसरी अंतर्राष्ट्रीय साइंस प्रोजेक्ट माना जा रहा है। तो आप समझ सकते हैं कि ये कैसा रिएक्टर है। अब हम लोग जानते हैं कि फ्यूजन रिएक्शन क्यों बेहतर है। जैसे आपको बताया गया कि फ्यूजन रिएक्शन और एक होता है फिजन रिएक्शन। तो देखिए, जो परमाणु हथियार और न्यूक्लियर power plant में फ्यूजन की जगह पर फिजन कराया जाता है, F I S S I O N, ठीक है, फिजन कराया जाता है, यहाँ पर फ्यूजन कराया जाता है, F U not F I, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे spelling F I S S I O N, fusion, fission reaction कराया जाता है, जिसमें क्या होता है, देखिए इसमें तो एक तो एडवांटेज भी है, इसमें ग्रीन हाउस गैस तो नहीं निकलता है, लेकिन यहाँ पर बहुत सारा वेस्ट मटेरियल निकलता है जो कि रेडियो एक्टिव होता है और इसको बहुत संभाल के रखना पड़ता है। हाल ही में आप न्यूज में सुने होंगे, यदि, यदि आप The Allusion के करंट अफेयर को बहुत दिन से फॉलो कर रहे हैं तो आप सुने होंगे किसी वीडियो में मैंने बताया था कि जापान में एक ऐसा power plant है, न्यूक्लियर power plant, जहां पर बहुत सारा वेस्ट पानी रखा गया है, वेस्ट वाटर रखा गया है जो कि रेडियो एक्टिव है। वाटर रखा गया था, वो पानी जो था उसे समुद्र में रिलीज करने की बात की, अ, की जा रही थी जापान के सरकार के द्वारा, जिस पर बहुत सारा आर्टिकल भी छपा था। वो मैं कभी आपको बढ़िया से और उस पर एक डेडिकेटेड वीडियो में ले आऊँगा। तो आप समझ सकते हैं कि फिजन में बहुत सारा ऐसा वेस्ट मटेरियल निकलता है, इसलिए फिजन से अच्छा फ्यूजन होता है, क्योंकि इसमें कोई भी वेस्ट मटेरियल नहीं निकलता अ, फ्यूजन कराते हो, इसलिए फ्यूजन रिएक्शन जो है ये बहुत सेफ माना गया है और बहुत ज़्यादा अच्छा माना गया है। आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। यदि आपको हेल्प करता है ये वीडियो कुछ जानने में, कुछ सीखने में, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for listening. God bless you all.